साहित्य में भक्ति और श्रृंगार का मिश्रण अनादिकाल से चलता आ रहा है। भावुक भक्त अपनी भक्ति की भाव लहरों में अपने उपास्य देवों के श्रृंगार की कल्पना भी करता है। प्रारंभ में ये श्रृंगार भावना गौण रूप में आती है, परंतु अनुकूल परिस्थितियाँ पाकर बल पकड़ने लग जाती है और भक्ति पर श्रृंगार का ऐसा आवरण चढ़ जाता है कि उसका अस्तित्व समाप्त सा हो जाता है। हमारा साहित्य भी श्रृंगार की इसी श्रृंखला में सूचना देता है। भारतीय जीवन और साहित्य के स्वर्ण युग में संयम और त्याग की शालीन धाराएँ, भक्ति की पावन अनुभूतियाँ, विलासिता एवं ऐश्वर्य की कोमल चेतनाओं, श्रृंगार की भावपूर्ण अनुभूतियों के साथ मिलकर साहित्य में आती हैं। इसी परिप्रेक्ष्य में आज हम विद्यापति पर चर्चा करेंगे। मैं Dr. Rajendra Singh, सह आचार्य, राजकीय कला महाविद्यालय, सीकर। अभिनव जयदेव और मैथिली कोकिल के नाम से सुविख्यात विद्यापति के विषय में जॉर्ज ग्रियर्सन ने an introduction to the Maithili language नामक पुस्तक में लिखा है, हिंदू धर्म का सूर्य अस्त हो सकता है, वह समय भी आ सकता है जब कृष्ण में विश्वास और श्रद्धा का अभाव हो जाए। कृष्ण प्रेम की स्तुतियों के प्रति जो भवसागर के रोग की दवा है भी विश्वास जाता रहे, तो भी विद्यापति के गीतों के प्रति जिनमें राधा कृष्ण के प्रेम का वर्णन है, लोगों की आस्था और श्रद्धा कभी कम न होगी। विद्यापति बहुत ही कुशाग्र बुद्धि और विद्वान व्यक्ति थे। उन्होंने पुरुष परीक्षा, लिखनावली, गंगा वाक्यावली, विभासागर, दान वाक्यावली, दुर्गा भक्ति तरंगिनी इत्यादि अनेक संस्कृत रचनाएँ लिखी। कीर्तिलता तथा कीर्ति पताका की रचना उन्होंने अवहट्ट में तथा पदावली की रचना परिष्कृत मैथिली में की। पदावली को विद्यापति ने पृथक ग्रंथ के रूप में नहीं लिखा।
कवि की बाल्यावस्था से लेकर मरणोपर्यंत रचित कविताओं के एकत्र संग्रह का नाम ही पदावली है। महाकवि विद्यापति ने काव्य की रचना चौदहवीं शताब्दी में की। उन्होंने अपने काव्य की रचना अधिकतर गीति काव्य के रूप में स्वतंत्र पदों में की। उनकी कविताओं का संग्रह विद्यापति की पदावली के नाम से विख्यात है। इस कृति को मैथिली भाषा में लिखा गया है। इसके अतिरिक्त उनका अपभ्रंश भाषा में लिखा गया कीर्तिलता नामक एक अन्य काव्य भी मिलता है। विद्यापति कृष्ण भक्त कवि थे। उन्होंने अपनी पदावली में राधा कृष्ण प्रेम की चर्चा को मुख्य स्थान प्रदान किया। इस दिशा में उन्होंने संस्कृत संस्कृत के प्रसिद्ध कवि जयदेव के गीत गोविंद से विशेष रूप से प्रेरणा ली है। इसी कारण उन्हें अभिनव जयदेव के नाम से जाना जाता है। आपने मैथिली भाषा का अत्यंत मधुर, मनोहारी प्रयोग किया। फलस्वरूप मैथिल कोकिल की पदवी भी प्राप्त की। विद्यापति के गीति काव्य, विद्यापति का गीति काव्य में विशेष योगदान रहा है। गीति काव्य की सफलता के लिए यह आवश्यक हो जाता है कि कवि उसमें संगीत का, संगीत को आश्रय के रूप में ले। इसके अतिरिक्त कवि को उसमें अपने हृदय की भावनाओं को संक्षिप्त रूप में उपस्थित करना चाहिए। विद्यापति ने अपने गेय पदों में इन दोनों मूलभूत आवश्यकताओं को सफलतापूर्वक प्रदान, सफलतापूर्वक संपादित किया लिया। हिंदी में गीति काव्य का, काव्य को व्यापक आधार पर उपस्थित करने का श्रेय विद्यापति को ही जाता है। उन्होंने अपने गीतों की रचना करते समय भाव और कला दोनों ही की दृष्टि से जयदेव के गीत गोविंद का अनुकरण किया है। इन गीतों में हृदय को प्रभावित करने की अद्भुत क्षमता है। इनके प्रभाव के विषय में यह प्रसिद्ध है कि चैतन्य महाप्रभु कीर्तन करते समय इन्हें गाते गाते आत्मविभोर होकर प्राय मूर्छित हो जाते थे।
उनके अधिकांश गीतों में संगीत का सुंदर निर्वाह मिलता है। विद्यापति के गीतों में लोकगीतों की सहजता, सरलता, सहृदयता का सुंदर समावेश हुआ है। इसी कारण मिथिला, भोजपुर और उत्तर प्रदेश के कुछ गांवों में उनके गीतों को अत्यधिक प्रचार मिला। यहाँ तक कि बहुत सारे कवियों ने उनके लिखे हुए गीतों को लोकगीत के रूप में स्वयं के नाम से प्रचलित कर दिया। मिथिला में उनके गीत काव्य का बहुत ही व्यापक प्रचार प्रसार मिलता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।